हेलो फ्रेंड, if you are SACS parent, then this notice is for you and this is bumper offer from the government of India, right? यह notice आज ही रिलीज हुई है 20 जून को 20 जून को, काफी जब जस्त नोटिस लेका आया हूँ आपके सामने तो अगर आप चैनल पर नहीं हो तो नोटिफिकेशन आपको आपको कर ले और सब्सक्राइब बेटम पर किलिक कर ले है, right? Let's get started, क्या कहा है, Government of India ने SAC website के थुरू, they have said, अब पढ़ लो, यह मैं एक लाइन में बता देता हूँ, 70,000 additional vacancy रिलीज करने वाली है, upcoming notification में, 70,000 notifications, 70,000 vacancy, this is huge guys, और जैसे को पता है भी election आने वाले है, तो government, तो number of vacancy निकाले गए है, उनको election जितना है, तो definitely इस साल, अगल CPU, GD, Constable, Selection, Post, Delhi, Police, whatever, सभी जानुशन पे 70,000 additional vacancy निकल के आने वाली है, यह जैसा कि आप देख सकते हो, right, this is from government of India, right, 20, right, देख सकते हो, यहाँ पे, बीजून, by the government of India, this is the official notification in the SAC official website, so this is huge guys, इसको आप easy मतलो, जी जान लगा दो, यह आने वाले, यह 22, 22, काफी important आने वाल आपके लिए, और एक और proof दिखाता हूं आपको, इसके लिए, आपको को यकीन हो जागे, यह notice काफी 100% true होने वाली है, right, this is one more official proof, guys, यह P.I.B. इंडिया के तरफ से notice जारी हुए, right, official Twitter handle है, you can see, more employment opportunity in the government of India, as SSC soon to complete process for insurance of appointment later, for 15,247 post, यह 15,247 post का appointment होने वाला अगले दोती मह इनों में, right, यह कहा है, इनोंने, right, couple of months, the next notice जो उन्होंने रिलिस की है, furthermore, 42,000 appointment to be completed before December 2022, December 2022 से पहले 22,000 और appointment हो जाएंगे, पहले तो 15,247 appointment होगी, उसके बाद यह आप देख सकते हो, यहाँ पर 42 additional 15,247 के बाद, प्लस यह 42,000, यह कब तक हो जाएगी, यह कब तक हो जाए है, right, एक और बात यहाँ पर यहाँ पर यहाँ नोंने कहा है, नीचे में, आप पढ़ लो, SSC has drawn up plans to further fill the 67,000, 67,000 यहाँ पर देख सकते हो, 66,000 approximately, यहाँ पर यहाँ नंबर वेकेंसी, रिलीस करने वाली है, आपकमिंग नोटिफिकेशन के लिए, आपकमिंग एग्जामिशन के लिए, कौन-कौन से गामिशन है, दोसतों, धरिसानी गामिनेशन है, GD Constable है, right, CPU है, Delhi Police है, right, जुनियर थे साथ पोस्ट, सांटिफिक असिटेंट, right, सस्टेंट, ससी असिटेंट, and SSE, MTS, CGL, SCJSL, तो है ही, right, तो कंक्लूड किया दा है, तो टोटल number of vacancy in upcoming year, right, 2022, 2023, is huge, तो यहां पर जैसा की लिखा हुआ है 67,768 और ऑफिसल वेबसाट पर जैसा की मैंने बताया था भी जस्ट वहां पर भी 70,000 स्थी के वेबसाइट के दोवारा बताया गया था ठीक है तो अप्रोक्समेटरी मान के चलिए 70,000 आप यहां से कंकूलूड कर सकते हो राइट और इस बार से 2023-2024 एलेक्शन होने वाली है तो गोवर्मेंट रिक्रोटन प्रोसेस को भी काफी फॉर्दर इंप्रूब करेगी और यूथ को अट्राट करेगी और उनका भी फायदा है आपका यह फायदा तो ग्रैब इस अपरचुनिटी विद बोथ हैंड्स गाईज और यह काफी हुज अपरचुनिटी आपको एससे लेका आई है गोर्मेंट आफ इंडिया लेका आई है विफॉर 2024-2022-2023 काफी इंपोर्टेंट होना आप सभी के लिए राइट 2022-2023 24 में एलेक्शन है जैसा कि आपको पता है राइट तो दिस इस हुज मोटिवेशन फॉर दोस व अपडेट युल रेगरली रिसीव रॉम दिस चैनल राइट काफी हेल्प मिलेगे आपको सब्सक्राइब करें और नोट्रिफिकेशन बेल को क्लिक कर लें पूर्दा फॉर्दर नोट्रिफिकेशन जो भी 70,000 का नोट्रिफिकेशन आने वाला है और देने सारे ऑफिसल जो झाल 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 झाल